नमस्कार दोस्तों, फैक्ट टाइम में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं डेरा सच्चा सौदा का सच, डेरा सच्चा सौदा के अनुयायियों की जुबानी। जी सर, आपका नाम?
मैं सोमवीर सिंह राघव, जिला मेरठ से, पल्लवपुरम एरिया से।
जी सर, आप डेरा सच्चा सौदा से जुड़े हुए हैं, मेरठ के रहने वाले हैं। जी सर, डेरा सच्चा सौदा से जुड़े हुए आपको कितना समय हो गया?
मैं 1990 में डेरा सच्चा सौदा से जुड़ा था, 31 साल हो गए मुझे।
जैसे कि आप बता रहे हैं कि आपको डेरा सच्चा सौदा से जुड़े हुए 31 साल हो चुके हैं। सर, आपने 31 साल में क्या देखा डेरा सच्चा सौदा में?
सच्चाई की राह पर चलने वाले, ईमानदारी से काम करने वाले, दूसरों की सहायता करने के लिए तत्पर रहने वाले डेरे सच्चा सौदा के अनुयायी हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं और गरीबों की निस्वार्थ लोग जो होते हैं वो सेवा करते हैं। और हम डेरा सच्चा सौदा की तरफ से सभी जो अनुयायी हैं वो सेवा करते हैं।
जी, आप जैसे कि बता रहे हैं कि डेरा सच्चा सौदा में आप सेवा के लिए जाते हैं, ऐसी कौन सी सेवा है जो आप डेरा सच्चा सौदा में जाके करते हैं?
देखिए, सेवा आपके अपने मन से होती है। अगर मन में है सेवा करने के लिए तो आदमी तत्पर रहता है। अगर मन में सेवा करने के लिए सेवा भाव नहीं है तो वो नहीं कर सकता। गरीबों की सेवा करना, उनको वैसे टाइम पे कंबल वगैरह सर्दी के टाइम पे देना, खाना वितरण करना और अनाज वगैरह खाने की जो ज़रूरत है वो गरीबों को देना, गरीब बच्चों की शादियां करवाना, जो बीमार आदमी है उसकी मदद करना, उसको हॉस्पिटल में उसका इलाज कराना, ये हमारे जो यहाँ पर काम चलता है वो सब सामूहिक काम चलता है। कोई एक आदमी नहीं, सब मिल कर के टीम भावना से काम करते हैं। जिस तरह से अभी आपने देखा कि हम 4 आदमी आए हुए हैं यहाँ पर, जब हमें पता चला कि हमारे एक प्रेमी भाई कहाँ कहाँ से दूर दूर से लोग आ रहे हैं, आज उन प्रेमी भाई के जो आज वो शोक सभा है उसमें शामिल होने के लिए।
जैसे कि सर आप बता रहे हैं कि आप डेरा सच्चा सौदा में गरीबों की सेवा के लिए आप शिक्षा लेने जाते हैं कि कैसे गरीबों की सेवा की जा सकती है, समाज में हम और अच्छा कैसे अपना योगदान दे सकते हैं। लेकिन सर, जैसे कि हमें भी सूत्रों के हवाले पता चला कि डेरा सच्चा सौदा में 135 मानवता भलाई के कार्य होते हैं, क्या सर ये आंकड़े हैं या फिर आप हकीकत में इन मानवता भलाई के कार्यों को करते हैं?
बिल्कुल करते हैं। अगर मानवता भलाई वाले कार्य न करते तो आज ये आप देखोगे इतनी पब्लिक आ रही है यहाँ। ये हमारे जो ब्रह्म सिंह त्यागी जी हैं, ये इतने पक्के सेवादार थे और 45 मेंबर थे हमारे डेरे से, और ये जहाँ जहाँ भी जाते थे सभी लोग बहुत इज्जत करते थे, सम्मान करते थे इनका। और जो ये कहते थे हमसे कि भाई इस तरह से ये करना है, इस तरह से, तो हम सभी लोग जो भी प्रेमी भाई हैं वो सभी लोग इनके साथ लग कर के काम करते थे।
जी सर, आपको डेरा सच्चा सौदा से जुड़े हुए 31 साल हो चुके हैं। आपने काफ़ी अपने जीवन का 31 साल डेरा सच्चा सौदा को दिया, आपने वहाँ से बहुत कुछ सीखा जैसा कि आप बता रहे हैं। तो सर, ऐसे संत का समाज में होना कितना ज़रूरी है आपके अकॉर्डिंग?
इस तरह के लोगों का समाज में होना बहुत ज़रूरी है आज के टाइम में। आज दुनिया में इतनी भाग दौड़, इतना वो लगा हुआ है, हर आदमी पैसा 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 के पीछे भागता है, पैसे ही सब कुछ समझ रखा है, मगर उसने मानवता को त्याग रखा है। जो आदमी पैसे के पीछे भागते हैं वो मानवता के काम नहीं कर सकते, न किसी की भलाई, न किसी के दुख दर्द में शामिल हो सकते हैं। यही हमें यहाँ सिखाया गया है। गुरुजी ने जो भी बताया वो क्या आप इस तरह से चलेंगे, इस तरह से काम करेंगे, हैं, उन्हीं के पद चिन्हों पर चलते हुए हम डेरा सच्चा सौदा के जितने भी अनुयायी हैं वो सब एक दूसरे, हमारे यहाँ ना कोई पुलिस की ज़रूरत, ना किसी फोर्स की ज़रूरत, खुद खाना भी खुद ही बनाते हैं और खुद ही खिलाते हैं लोगों को। और जो अनुशासन का अरेंजमेंट होता है वो हमारे ही आदमी होते हैं। आपने देखा होगा हमारा ग्रुप 4 वाले ये भाई लोग खड़े हुए हैं जो रास्ता बता रहे हैं कि आप इधर को जाइए, इधर को जाइए। किसी पुलिस फोर्स की यहाँ ज़रूरत नहीं, हमारी फोर्स अपने अनुयायी जो हैं डेरे के वही करते हैं।
जी सर, जैसे कि सर समाज में देखा जा रहा है गुरुजी 4 साल से नहीं है, ऑलमोस्ट 4 साल कंप्लीट हो चुके हैं गुरुजी को समाज में ना होते हुए। गुरुजी का समाज में ना होने का समाज पर क्या फ़र्क पड़ रहा है सर?
ऐसा है जो <coughs> गुरुजी हों या ना हों, आगे भी जो भी लोग यहाँ पर ऐसे महापुरुष हुए हैं वो आजीवन तो बैठे नहीं रहेंगे, वो भी कहीं ना कहीं जाना ही जाते हैं। सभी को, हम सबको भी जाना है, मगर जब तक जो शिक्षा ली है उस शिक्षा के ऊपर जो हम लोग काम कर रहे हैं, अगर गरीब बच्ची की शादी करनी है बेटी की तो करनी है, वो सब मिल कर के करते हैं। वही गुरुजी वहाँ कराते थे, वो अब भी डेरे पे हो रहे हैं। राशन बांटा, सब काम जो पहले चल रहे वो अब भी चल रहे हैं, कोई कमी नहीं आई।
जी सर, जी जी, जैसे कि आप कंटिन्यू बता रहे हैं कि आप डेरा सच्चा सौदा के जो मानवता भलाई के कार्य हैं, गुरुजी रहें समाज में या ना रहें, आप कंटिन्यूसली उसको फॉलो कर रहे हैं। लेकिन सर, जैसे कि आप बता रहे हैं डेरा सच्चा सौदा के बारे में इतनी जानकारी हमें प्रदान कर रहे हैं, लेकिन सर मैं जानना चाहती हूँ कि समाज में जो लोग डेरा सच्चा सौदा से नहीं जुड़े हैं उनके जीवन पे कोई प्रभाव पड़ रहा है गुरुजी के होने या ना होने का?
वो जब जुड़े ही नहीं तो उन पर प्रभाव पड़ेगा, कैसे पड़ेगा? प्रभाव तो उन्हीं पर पड़ेगा जो डेरे से जुड़े हुए हैं। जो नहीं जुड़े उन्हें तो कोई वो अपना वो तो लगे हुए हैं अपने धंधे में।
जी सर। सर, समाज में जैसे गुरुजी नहीं है, आपको क्या लगता है समाज में गुरुजी की आवश्यकता है?
आवश्यकता तो जब तक जीव है संसार में, जब तक हर जगह आवश्यकता होती है उसकी। घर में ही कोई मुखिया होता है घर का, वो घर को चलाने के लिए 10 बात प्लान बनाता है, सोचता है। इसी तरह से अब गुरुजी यहाँ पर होते तो प्लान, मगर उनके आदेश, ऊपर वाले के आदेश भी आदमी के साथ होते हैं और लोग काम करते हैं। और